जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। जानकारियां स्टार्ट करने से पहले हम दर्शन करेंगे बाबा केदार के, केदारनाथ में, क्योंकि जो हमारे जवान हैं वो दर्शन करके आए हैं बाबा केदार के, केदारनाथ में। तो एक मैं आपको video दिखा रहा हूं, फिर हम आगे चलेंगे जानकारियों की तरफ। तो दोस्तों आपने ये video देखा, केदारनाथ धाम में जो जवान है वो पूजा अर्चना कर रहे हैं। बिल्कुल दोस्तों, देश की रक्षा के साथ साथ जवानों का जो शीर्ष है वो भगवान के सामने नतमस्तक भी होना चाहिए। ईश्वर की प्रार्थना भी जरूरी है ताकि जो आशीर्वाद है वो मिल सके जवानों को देश के प्रति। तो दोस्तों एक तो ये खबर थी, आगे समझते हैं। भारतीय सेना में गोरखाओं की भर्ती पर नेपाल में असमंजस, तैयारी कर रहे नौजवानों में निराशा। अब नौजवानों में या फिर युवाओं में निराशा क्यों है? क्योंकि नेपाल में भर्ती ही नहीं निकल रही है। इसमें जो ज्यादातर जो गोरखा हैं वो काफी मेहनत कर रहे हैं, भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन काफी लंबे टाइम से नेपाल में भर्ती नहीं निकल रही है। कानून में बदलाव के बाद अगस्त 2022 से नेपाल से गोरखा सैनिकों की भर्ती बंद कर दी गई है। भारत की अग्निपथ योजना के तहत गोरखाओं की भर्ती पर नेपाल की असहमति के बाद इसे रोक दिया गया था। यानी कुछ अग्निपथ स्कीम के चलते कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, जिसके बाद नेपाल में भर्तियों को रोक दिया गया। तो दोस्तों इसका असर पड़ रहा है नौजवानों पर जो गोरखा भर्ती होना चाहते हैं सेना में। जब तक नेपाल सहमत नहीं होगा तब तक गोरखा भर्ती नहीं खुलेगी। तो दोस्तों इससे जवान प्रभावित हो रहे हैं, जो वो मेहनत कर रहे हैं भर्ती की, जब भर्ती नहीं होगी तो दोस्तों फिर वो आगे कैसे भर्ती हो पाएंगे? तो ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा करता है। आगे समझते हैं। सर फॉर्म 16 मिलना शुरू हो गया है स्पर्श पर, मैंने फॉर्म 16 निकाल लिया है और आईटीआर भी फाइल कर लिया है। आपको धन्यवाद सही जानकारी के लिए। बिल्कुल दोस्तों, फॉर्म 16 मिलना स्टार्ट हो गया है स्पर्श के पोर्टल पे। आप लॉगिन करिए, डॉक्यूमेंट सेक्शन पे आइए, वहां पे फॉर्म 16 का एक ऑप्शन है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको फॉर्म 16 अब मिल जाएगा और आप अब आईटीआर भर सकते हैं फॉर्म 16 लेकर। आगे समझते हैं दोस्तों, यहाँ पे दीपेश चौधरी जी यहाँ पे ट्वीट कर रहे हैं कर्नल रोहित चौधरी जी को। जैसा कल मैंने आपको एक video दिखाया था कर्नल रोहित चौधरी जी का, तो इसमें दीपेश चौधरी जी क्या बता रहे हैं, पूर्व, वर्तमान और भविष्य के सैनिकों की समस्याएं सुलझाना अत्यावश्यक है। orop की विसंगतियां दूर की जानी चाहिए और केंद्र सरकार का झूठ सामने लाया जाना चाहिए कि orop हमने दे दी। दोस्तों ये भी बीजेपी की बुराई कर रहे हैं कि जैसे बीजेपी बोलती गई कि हमने orop दे दी, orop दे दी, orop दे दी, सारा पैसा दे दिया, पैंसठ हजार करोड़ दे दिया, पचास हजार करोड़ दे दिया, लेकिन मिला कुछ नहीं। तो इसी बेस पर दीपेश चौधरी जी कह रहे हैं कि जो केंद्र सरकार है वो झूठ बोल रही है orop के नाम पर। दूसरा, अग्निपथ योजना वापस ली जानी चाहिए। जो अग्निपथ स्कीम है वो केंद्र सरकार द्वारा वापस ली जानी चाहिए, इससे जवानों को नुकसान हो रहा है। पूर्व सैनिकों के खाली 78 लाख पदों पर इन्हें नौकरी देनी चाहिए, यानी जो सैनिकों के जो पद खाली हैं पूर्व सैनिकों के, वो लगभग 78 लाख है, तो उनको भर्ती किया जाना चाहिए जवानों को। आगे समझते हैं दोस्तों, एक ये लेटर है जो जारी हुआ है integrated headquarter of ministry of defence navy की तरफ से, जिसमें एक प्रपोजल रखा गया है रिक्रूटमेंट का, यानी भर्ती किए जाएंगे chief petty officer direct entry के रूप में। तो दोस्तों ये लेटर निकला है 23 जून का। तो दोस्तों इसमें पूरी कंडीशन दे रखी है, पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस दे रखा है कि किस तरीके से चीफ पेटी ऑफिसर्स को भर्ती किया जाएगा। तो इनका एक पुराना लेटर है 16 मार्च का, वो भी यहाँ पे दिखा रखा है और ये बता रखा है कि सीपीओ की यानी चीफ पेटी ऑफिसर्स की यहाँ पे शॉर्टेज थी सर्विस में, तो इस वजह से इनको भर्ती किया जा रहा है। तो दोस्तों आर्टिफिशियल जो थे उनकी भी कमी थी यहाँ पे, तो सीपीओ को यहाँ पे भर्ती किया जाएगा और जो आर्टिफिशियल की कमी है उसको यहाँ पे पूरा किया जाएगा सीपीओ की भर्ती करके। तो इसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, तो वो आप पढ़ सकते हैं। Option 1, option 2, see attachment 2 week, कुछ ट्रेनिंग के यहाँ पे मॉड्यूल है, शेड्यूल है, वो भी यहाँ पे दे रखे हैं। आगे समझते हैं SB account convert to DSP account. जब आपका कन्वर्ट हो जाएगा तो स्टेटमेंट डाउनलोड करने पर अकाउंट टाइप में ऐसा दिखेगा। दोस्तों अगर आपका सर्विंग अकाउंट है और आपका अकाउंट अगर डीएसपी अकाउंट में कन्वर्ट हो जाता है तो उसके बाद एक सेक्शन है जिसमें आप देखेंगे कि यहां पर आपका डीएसपी अकाउंट कन्वर्ट हो जाएगा। यहां पे ऐसा लिखा आएगा एसबीसी HQ DSP pension gold, यानी जो आपका नॉर्मल अकाउंट है, जो नॉर्मल सर्विंग अकाउंट है, वो डीएसपी अकाउंट में कन्वर्ट होगा। तो ज्यादातर जो आपको मिलता है वो मिलता है गोल्ड पैकेज, उसकी जो फैसिलिटी है वो आप लेते हैं। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि सर्विंग अकाउंट का अलग कोड है और डीएसपी अकाउंट का अलग कोड है। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन निकल के आती है। एक और इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा दोस्तों, आज 12 तारीख है। काफी पेंशनर्स कह रहे थे कि सर हम 2006 से पहले आए हैं, हवलदार है और हमें फिर ऑनर ही मिली किसी ओकेजन के दिन, तो हमको 2006 से 14 तक का एरियर तो मिल गया, लेकिन हमें रेगुलर नायब सूबेदार की pension नहीं मिली, तो उसका आज रिजल्ट आना था। दोस्तों आज भी कुछ रिजल्ट नहीं आया है और अभी केंद्र सरकार ने इस पर कोई फैसला नहीं लिया है।
यानी जो ऑनरी नायब सूबेदार है उन्हें मिलनी है रेगुलर नायब सूबेदार की pension, लेकिन आज भी उस पर कोई फैसला नहीं है, इस पर अभी और टाइम लगेगा। ये कंफर्म है रेगुलर नायब सूबेदार की pension मिलेगी और एरियर भी मिलेगा 2014 के बाद का। 2006 से 2014 तक का तो मिल गया था, लेकिन उसके बाद का भी एरियर मिलेगा और pension मिल जाएगी आपको रेगुलर नायब सूबेदार की, लेकिन अभी नहीं, अभी आपको और इंतजार करना पड़ेगा इस पर। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ जानकारियां दी हैं। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.